दोस्तों आज हम ग्रैंड लीग विनिंग ट्रिक बताने जा रहे हैं जो आज तक हमें बहुत ही कारगर लगी है और इसी से हम भी टीम बनाते हैं और हम विन कर जाते हैं। दोस्तों ये तो हम ज़रूर बता रहे हैं दोस्तों, हैशटैग नंबर वन रैंक तो नहीं आई, परंतु बहुत सारा पैसा हमने जीता है दोस्तों। कहीं कहीं तो दोस्तों जो कुछ नहीं आता तो जो फोर्टी नाइन रुपये से हम एंट्री करते हैं वही वापस आ जाता है। तो इस प्रकार से अगर टीम बनाए, अभी तक दोस्तों लॉस में नहीं गए हैं, अभी तक हमने जितनी बार भी खेले हैं लॉस में नहीं गए हैं दोस्तों। जितनी बार भी खेल चुके हैं वहां पर कुछ ना कुछ पैसा जरूर रिसीव कर लेते हैं दोस्तों। एट लास्ट जो है अगले मैच में नहीं कुछ कर पाए तो दोस्तों फोर्टी नाइन रुपये हमें ज़रूर मिल गए हैं दोस्तों। तो इस प्रकार से आप ग्रैंड लीग में आप एक दिमाग लगाइए, एक लॉजिक लगा करके एक लॉजिक समझो कि कैसे टीम बनाना है। आप लोग देहात देहात में समझते होंगे, जैसे ही हम जाते हैं और किसी दूसरे गांव से जो है खेलने जाते हैं तो वहाँ पर यही सोचते हैं दोस्तों कि कौन बॉलिंग करेगा, कौन बैटिंग कर सकता है अच्छी, कौन जो है फील्डिंग में अच्छा है। तो ये सब चीज़ कंप्रोमाइज़ करके एक जो है पंद्रह खिलाड़ी या तेरह खिलाड़ी को लेकर जाते हैं, वहाँ पर फिर तीन चार खिलाड़ी को आप बैठाते हैं और ग्यारह खिलाड़ियों को खिलाते हैं। तो इसी प्रकार dream 11 भी है दोस्तों। आप लोग dream 11 में यही करिएगा, क्योंकि यहाँ पर भी दोस्तों ग्यारह ग्यारह प्लेयर होते हैं दोस्तों दोनों टीम में। दोनों टीम ये मान लीजिए कि दोनों टीम जीत का हकदार नहीं होती। आपके दिमाग में पहले से ये चला करता है दोस्तों कि कौन टीम जीत सकती है, कौन टीम भारी है। कहीं कहीं ऐसा होता है दोस्तों, दस परसेंट ही ऐसा होता है कि उस दिन ये नहीं समझ में आता दोस्तों कि आखिर आज टीम कौन जीतेगी दोस्तों। ये नहीं समझ में आता कि आज टीम कौन जीतने वाली है। जैसे आज जो है लखनऊ में काना स्टेडियम में एलएसजी वर्सेज आरसीबी है, तो दोनों टीम बैलेंस हैं। यहाँ पर दोस्तों समझना, एक मई को जो मैच आज होने वाला है शाम को साढ़े सात बजे, वहाँ पर दोनों टीम बैलेंस दिखाई दे रहे हैं, दोनों के खिलाड़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। दोनों जो है के एल राहुल जो है एलएसजी की तरफ से कुछ ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं, तो जो उनका मध्यम क्रम है वो बहुत अच्छा साथ दे रहा है, जिससे टीम जो है टेबल में बहुत अच्छे स्थान पर काबिज है। उसी तरह आरसीबी में भी कोई ना कोई दोस्तों वहां पर भी चल जाता है, जैसे फैफ डुप्लेसिस तो रनों के रूप में सबसे नंबर वन पर है। तो इस प्रकार से आप देखिएगा कि टीम बनाने पर आप रेशियो जो है, या तो आपको अच्छी अगर टीम लग रही कि एक टीम ज़्यादा जोरदार है तो वहाँ पर सेवन प्लेयर और दूसरी टीम थोड़ा कमज़ोर है तो वहाँ फोर प्लेयर ले लेते हैं। और दूसरी बात, अगर टीम बैलेंस समझ में आ रही तो दोस्तों सिक्स और फाइव का रेशियो बिल्कुल उम्दा होता है, क्योंकि जो दो हज़ार तेईस के आईपीएल के नियमानुसार आप मिनिमम एक टीम से एक प्लेयर, एक प्लेयर और मैक्सिमम जो है टेन प्लेयर ले सकते हैं। तो दोस्तों जो इस प्रकार की टीम बनाएगा कि एक प्लेयर जो है एक टीम से ले लेगा और दस प्लेयर एक टीम से ले लेगा, वो कहीं कुछ नहीं कर सकता, आप कहीं नहीं जीत सकता दोस्तों। ये एक नियम है।
तो दोस्तों जीतने के लिए आपको दोनों जो है टीमों से आपको कंप्रोमाइज करना होगा, कंपैरिजन करना होगा, खिलाड़ियों में कंपैरिजन करना होगा, बॉलरों में कंपैरिजन करना होगा, तभी आप जो है हासिल कर सकते हैं जीत। दोस्तों हम चलते हैं, देखिएगा हम जो है किस प्रकार से सिलेक्शन करते हैं जो यहाँ परसेंटेज लेवल वाला। तो ये परसेंटेज लेवल बहुत सारे लोग दोस्तों ये नहीं जानते कि परसेंटेज लेवल क्या है। मान लीजिएगा 100 लोगों ने टीम बनाई, मान लीजिए 100 लोगों ने टीम बनाई, उसमें 80 लोगों ने विराट कोहली को चूज किया, तो वहां पर विराट कोहली का परसेंटेज लेवल 80% है दोस्तों। ये होता है परसेंटेज लेवल दोस्तों कि 100 लोगों में कितने लोग जो है विराट कोहली को चूज करते, एज एग्जांपल हम बता रहे हैं, कितने लोग रोहित शर्मा को चूज कर रहे हैं, तो ये एज एग्जांपल हम बता रहे हैं, यही होता है दोस्तों परसेंटेज लेवल। तो यहाँ पर 80% से हाई लेवल परसेंटेज पर बात करते हैं तो आप दो खिलाड़ियों का चुनाव करें, दो खिलाड़ी हाई लेवल परसेंटेज से आप लीजिए। उसके बाद और नीचे आते हैं 60 से 80, जिनका परसेंटेज लेवल 60 से 80 है, वहां पर आप तीन खिलाड़ी लें, तीन खिलाड़ी लें। इसके बाद आता है 40 से 60 परसेंटेज वाले। अच्छा, ये मीडियम वाले होते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर ये बहुत काम करते हैं, जैसे शुभमन गिल हो जाते हैं दोस्तों, जो है शिवम मिश्रा हो जाते हैं दोस्तों, ये आज बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर शिवम दुबे हैं, वो भी बहुत अच्छा खेल है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिएगा 40 से 60 में आप दो ले लीजिएगा, 10 से 40 जो लो लेवल पर आ जाते हैं यहाँ पर तीन प्लेयर लीजिए, और 10 से भी जो नीचे है जिसका परसेंटेज जो कोई नहीं लेता वो आप ले लीजिए, तब आपके 11 प्लेयर हो जाते हैं दोस्तों। यहाँ पर बात ये हो जाती है कि 90% लोग दोस्तों हाई लेवल वाला लोग को चुन लेते हैं और 10% लोग ही नहीं जानते, वो जो है लो लेवल पर जाते हैं। तो 90% वाले खिलाड़ी जैसे ही हाई लेवल वाले परसेंटेज वाले खिलाड़ी फ्लॉप होते हैं, तो अब बात आती है 10 परसेंटेज वालों में दोस्तों आप लगाए हुए हैं, तो ये मान के चलिए दोस्तों आपकी जीत अगर हैशटैग वन रैंक नहीं आ सकती तो आप लॉस में नहीं जाएंगे दोस्तों, ये एक नियम होता है। दूसरी बात एक हम चर्चा जरूर करेंगे दोस्तों, यदि किसी टीम में एक नए खिलाड़ी को दोस्तों एंट्री हुई है, एक या दो खिलाड़ी बदल जाते हैं हर मैच में, क्योंकि वहां पर बदलने का रीजन होता है कि या तो उस खिलाड़ी का उस ग्राउंड में अच्छा जो है परफॉर्मेंस रहा हो, या उस खिलाड़ी उस जैसे ग्राउंड में वो खिलाड़ी बेहतर कर सकता है, तो वहां पर वो लिया जाता है दोस्तों, या किसी खिलाड़ी की चोट हो गई तो उसके स्थान पर आता है। तो आप ये समझिएगा ये खिलाड़ी अगर नया इसमें ज्वाइन किया गया, उसे हटाया गया दूसरे खिलाड़ी, तो क्यों, तो तो उस खिलाड़ी को आप कभी भी dream 11 में मत छोड़िए, क्योंकि अगर वो लिया गया है और बीसीसीआई इसका फैसला किया है और लोगों ने फैसला किया है कि इस खिलाड़ी को लेना चाहिए, कैप्टन ने फैसला किया है, तो इसका मतलब है उसमें कुछ दम है दोस्तों। तो उस खिलाड़ी को आप कदापि ना छोड़िए, उस खिलाड़ी को आप जरूर लीजिए और आराम से टीम बनाइए और आप अपने लॉस को कवर कर लीजिए, क्योंकि toss win to batting, toss loss to bowling. तो अगर बैटिंग आप करने चाहते हैं तो ओपनिंग बहुत ज़बरदस्त लीजिए, जिससे आप बहुत ही अच्छा कर सके। ओपनर बहुत ही ज़बरदस्त होने चाहिए। अगर बॉलिंग करने चाहिए जा रहे हैं तो आपको स्पिन और फास्टर में दोस्तों दोस्त दोनों होने चाहिए, जिससे आप मध्यम जो है क्रम में आप स्पिन खिला करके जो रन रेट को डाउन कर सके दोस्तों। यहाँ आती है।
क्योंकि और तीसरी बात दोस्तों, कैप्टन वाइस कैप्टन का dream 11 में बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि कैप्टन और वाइस कैप्टन जिसके चल जाते हैं दोस्तों वही कुछ कर जाता है जो होता है dream 11. अगर वह नंबर एक नहीं ला पाता तो भी वो कुछ ना कुछ कर जाता है। तो यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने बिल्कुल गलती न करें। अगर हमारी राय माने तो दोस्तों, अगर आप ऑलराउंडर को कैप्टन, अच्छा ऑलराउंडर है जिसे हार्दिक पांड्या हैं, जो है मैक्सवेल हैं, तो इस तरह मोइन अली है, इन ऑलराउंडर को अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन एक बना देते हैं दोस्तों तो ये कहीं ना कहीं क्षेत्र से आपको कुछ ना कुछ पॉइंट दे जाएंगे। अगर बॉलिंग में नहीं चलेंगे तो बैटिंग में चलेंगे, और बैटिंग में नहीं चलेंगे तो बॉलिंग में चलेंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको ये पता होगा एक रन पर एक पॉइंट होता है। बैट्समैन का एक रन बनाया एक पॉइंट हुए, और इधर जो है बॉलर का दोस्तों अगर एक विकेट ले लिया तो 33 पॉइंट उसके काउंट होते हैं, 33 पॉइंट। और अगर विकेट लेने में दूसरा कैच लेता है, मान लो बॉलिंग जो है कोई दूसरा कर रहा है, मान लीजिए बॉलिंग जो है मोइन अली कर रहे हैं, उनकी बॉल पर रहाणे ने छक्का मारा और कैच विराट कोहली ने लिया, तो वहाँ पर जो है आपको जो है बॉलिंग करने वाले को 25 पॉइंट्स रन जो है पॉइंट मिलेंगे, और जो कैच लिया है दोस्तों उसको 8 मिल जाते हैं। तो इस प्रकार से 33 टोटल पॉइंट मिल जाते हैं दोस्तों। और यदि वो बोल्ड करता है दोस्तों, इसी तरह विकेट कीपिंग में अगर पीछे कैच करता है दोस्तों तो उसे भी 8 पॉइंट मिलते हैं, और यदि उसे बोल्ड करता है दोस्तों तो वहाँ पर उसे टोटल 33 पॉइंट मिल जाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार से आप कैप्टन वाइस कैप्टन बनाइएगा कि आपको कभी भी लॉस ना हो। तो दोस्तों आपको ये जानकारी हमारी कैसी लगी? यदि जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हमारा नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी अन्य इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों tata bye bye, tata bye bye.